अपनने पढ़ाता कि अपने कितने सेंस ओर्गन होते हैं? फाइव सेंस ओर्गन होते हैं. कौन कौन से सेंस ओर्गन पढ़े था अपनने? आज हम पढ़ेंगे अपना मूड कैसा कैसा होता है हम उसके बारे में पढ़ेंगे हमें कुछ सर्कल्स दे रखें उसके अंदर पिच्चर्स दे रखें और अपने को अपना मूड बताना है जैसे फर्स्ट सर्कल में क्या हो रहा है? स्माइल आ रही है. क्या रही है? एक बड़ी सी स्माइल आ रही है और सभी काफी इमोजी काफी हैपी देख रही है. खुश देख रही है. तो यह इमोजी कैसा है? हैपी. ह-ए-पी-पी-वाई. हैपी. कितना खुश है? नेक्स्ट आपको इमोजी में कैसा दिख रहा है? बहुत ही सैड हो रहा है. बहुत ही दुखी हो रहा है. इसने मूझ को कितना छोटा सा कर रखा है और इसने आखे भी नीचे कर रहा है. तो यह काफी सैड है. बहुत ही दुखी है. सैड मतलब बहुत ही दुखी होना. ओके. नेक्स्ट स्केर्ड यह कैसा दिख रहा है अपने को? कैसा डर रहा है. जैसे अपने को अपनी मम्मी कभी डाटती है तो अपन कितना डर जाते हैं न? तो उससे अपन क्या बोलता है? स्केर्ड बोलता है. स्केर्ड मतलब काफी डर जाना. ओके. सी दबाव एक्स्प्रेशन एंड पीस्ट दब कलर स्टीगर्स. हमें कुछ अपने मूड्स दे रखे हैं. उनकी उनका चो स्टीगर है हमें यह आप पर लगाना है. और इनके स्टीगर्स हमें कहां दे रखे हैं? बुक्के पीछे दे रखे हैं. मैं अभी आपको बताऊंगी. ओके. जैसे फर्स्ट वाले बॉक्स में क्या लिखा हुआ है? I feel happy. मैं बहुत ही खुश हूँ. मुझे बहुत ही अच्छा फील हो रहा है. बहुत ही अच्छा मैसूस हो रहा है. बहुत ही खुशी वाला मैसूस हो रहा है. तो हम यह feel sad. मतलब बहुत ही दुखी होना. बहुत ही दुखी महसूस करना. तो हम यहाँ पर कैसा पिच्छा लगाएंगे? sad का पिच्छा लगाएंगे. Next, I feel scared. मतलब बहुत ही डरा हुआ feel करना. बहुत ही डरा हुआ महसूस करना. तो हम यहाँ पर किस का पिच्छा लगाएंगे? scared क पिचर लगाएंगे अभी मैं आपको पिचर बताती हूं पीज नमर 19 के पिचर हमें दे रखे हैं जैसे ही लड़की कितनी खुश दिख रही है तो हमें हैपी वाले में किसकी पिचर लगानी है यह हैपी वाली लड़की की पिचर लगानी है नेक्स्ट हमें कौन से पिचर दे अपने को दिख रही है ना आपको तो आप ये स्कैड वाले ब्लॉक में इस लड़की का पिच्चर लगाएंगे ये थ्री पिच्चर स्कॉपन को निकाल कर उन ब्लॉक्स में लगाना है और ये आपको अपने होमवक में कम्प्लीट करना है ओके इस वर होमवक तो ये आपको हमवक में करना है ओके नेक्स्ट टिक राइट दा पिच्चर लगाएंगे हमें कुछ पिच्चर दे रखिए जो चीज आपको खुश करती है आपको उस पर टिक करना है जैसा अपन करेंगे आप भी मेरे साथ करिएगा फर्स पिच्चर में बर्थडे पर हमें मिल रहा है क्या मिल रहा है गिफ्ट मिल रहा है तो गिफ्ट मिलता तब अपन कितना खुश होता है होता है कि नहीं होता है बहुत ही खुश होता है तब इस पर राइट का निशान लगाएंगे राइट का टिक लगाएंगे नेक्स्ट पिच्चर का इके दे रखिए हम केक क कर रहे हैं केक कट करकर हम ममा को खिला रहे हैं हमारा बर्थडे सेलिब्रेट हो रहा है जब अपना बर्थडे सेलिब्रेट होता है तब अपन कैसे कैसा फील करते हैं बहुत ही अच्छा फील करते हैं बहुत ही खुश हो जाते हैं कि आज तो हमारा बर्थडे पर हमने केक कट क तो यह बच्चा कैसे गिर गया तो गिरते हों becoming करता हैं आपन लोने लग जाते हैं किई गिर जाते हैं तब दर लगता हैं तर अब बहुत ही दुख्षी बी द podemos लोलना है तो यहAIपी मूड है जब और घृतने तब अपन खुष होता है बताईए आप जब अपन गिर जाते हैं तब अपन खुश बिल्कुल भी नहीं होते तो अपन इस पे टिक नहीं करेंगे क्योंकि गिरते हैं तब अपन को तो रोना आ जाता है है नो इसलिए अपन तो इस पे टिक नहीं करेंगे नेक्स्ट पिचर हमें किस चीस की दे रखी है जिसे ममा पापा ब्रदर और सिस्टर सब साथ में बैठ कर खाना खाते हैं या पिकनिक पर जाते हैं तब अपन को कैसा फील होता है अपन कहीं गूमने जाते हैं तब अपने को कैसा फील होता है बहुत ही अच्छा लगता है बहुत ही खुशी होती है कि तो हम गाड़ी में बैठ कर घूमने गए, तब हम इस ब्लॉक में कैसा टिक करेंगे, राइट का टिक करेंगे, आप सभी को भी अपनी कॉपी में राइट के निशान को फिल करना है, ओके, अपना चेप्टर कम्प्लीट होने के बाद, अपन अपने बॉडी पार्ट्स के बार में पढ़ाता है, तो उससे रिलेटिट अपन कुछ क्योशन करेंगे, ओके, मैंने अपनी नोटबुक में क्योशन आंसर लिखने हैं, आप सभी को भी अपनी नोटबुक में क्योशन आंसर लिखने हैं, आप सभी को PDF सेंड किया जाएगा, आपको उसमें से देखकर अपनी fair copy में अच्छी writing में question answer लिखने हैं, okay our question number first is how do you feel when mummy scot you जब mummy अपनको डाटती है, तब अपनको कैसा feel होता है जब आपको अपकी mummy डाटती है तब आपको कैसा feel होता है, बताओ जब अपने को कोई भी डाटता है तब अपन डर जाते हैं, क्या हो जाता है अपने को, डर जाता है, कि कोई अपने अपने को जोर से चिला देता है तो अपने को कैसा लगता है, डर लगता है अपन छोटे छोटे से होता है, तो अपन को डर लग जाता है, तो क्या लिखेंगे अपन answer में, scad scared की spelling क्या होती है s-c-e-r-e-d scared scared मतलब क्या होता है डरना अब question number second is which body part helps you to jump हमें jump करने में कूदने में कूदने में कूदने में कूदने में कूदने में help करता है बताइए आप कूदते हैं तब किस चीज़ से कूदते हैं answer में हम लिखेंगे legs l-e-g-s हम legs से jump करते हैं उपा निचे jump करते हैं तो answer में हम क्या लिखेंगे legs next what helps you to smell a flower हम flower की खुश्बू लेने के लिए कौन सा body part use में लेते हैं क्या body part हम use में लेते हैं बताइए हम smell कौन से चीज़ से करते हैं कौन से body part से करते हैं हम eyes से करते हैं ear से करते हैं skin से nose से या tongue से बताइए हम smell कौन से चीज़ से करते हैं सोचिए हम smell nose से करते हैं N-O-S-E nose nose मतलब naak हम naak से क्या करते है smell करते है flower को smell कर सकते है तो आप answer में लिखिएगा N-O-S-E nose next question question number four name five sense organs कितने sense organ होते है हमारे five sense organ होते है हमें उनका name लिखना है मैंने आपको वीडियो में two times बताया कि अपने कितने sense organ होते है five sense organ होते है और five के name कौन-कौन से होते है बताइए first eyes eyes E-Y-E-S eyes मतलब आखे next nose N-O-S-E nose मतलब naak third tongue T-O-N-G-U-E tongue मतलब जिबान को हम बोलते हैं tongue okay fourth skin S-K-I-N skin fifth ears E-A-R-S ears मतलब कान यह अपने total five sense organ है यह आपको learn भी करना है okay question number four when do you feel happy आप खुश कब होते हैं बताइए आप खुश कब होते हैं हम अमारे birthday पर भी बहुत खुश होते हैं हम जब खेलते हैं तबी भी हम बहुत खुश होते हैं हम अपनी family के साथ में आई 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 टी एच डी एए वाई birthday हमारे birthday पर हम बहुत ही खुश होते हैं question number five which body part helps you to read हमें पढ़ने के लिए कौन सा body part use में आता है हमारा answer क्या है eyes e y e s eyes eyes मतलब eyes से हम क्या करते हैं eyes मतलब उत्ता है आखे और eyes हमें क्या help करती है देखने में help करती है हम book के अंदर देखेंगे और उसके बाद ही हम उसे पढ़ेंगे जैसे यहां पर you लिखा हुआ है तो you को हमने क्या करा हमारी आखों से देखा y o u हमने देखा उसके बाद हमने read किया इसे तो हम देखेंगे तब ही हम पढ़ पाएंगे इसलिए हमें सबसे ज़्यादा help किस चीज़ की होती है पढ़ने में eyes की e y e s eyes अबर लास्ट क्योशन इस क्योशन नमर्ग 7 how many ears do you have अपने कितने कान होते हैं बताइए answer में क्या लिखेंगे two ears t w o 2 e a r s ears हमारे दो कान होते हैं ओके अब आप सभी को यह अपनी फेयर कोपे में नोट डाउन करना है